नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं टैक्स को लेकर, खास करके एयर ड्रॉप को लेकर। आप सभी यूजर को पता है कि क्रिप्टो पे फ्लैट 30% टैक्स गवर्नमेंट ने हमारे लिए लगा दिया था, जिस वजह से अगर आप कुछ भी प्रॉफिट गेन करते हैं, चाहे आप 100 रुपये गेन कर लीजिए चाहे 1000 रुपये कर लीजिए, उसमें कोई मिनिमम यहाँ पे नहीं रखा गया, बट आपको उस पर फ्लैट 30% टैक्स देना होगा अगर आप प्रॉफिट गेन करते हैं। तो ऐसे में अब बहुत लोगों की कुछ क्वेश्चन है कि खास करके एयर ड्रॉप को लेकर, क्योंकि जब से यहाँ पे लोगों ने एयर ड्रॉप की कम्युनिटी के अंदर में एंटर हुए हैं, तब से उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानने की जरूरत है कि भाई हम यहाँ पे इस पर टैक्स कितने परसेंट बढ़े, क्या 30% भरना पड़ेगा, क्या यहाँ पे इसमें कुछ हमारे लिए रियायत करी गई है, या फिर क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो मैंने कुछ यहाँ पे सीए से ही बात करी है, उन्होंने मुझे क्या बताया मैं उस पर भी आपको बात करूंगा। फिर इसके साथ में जो कुछ वेबसाइट पे आपको डाटा मिलता है उसको भी लेकर हम चेक करेंगे कि आखिरकार हमें टैक्स कितना परसेंट भरना है और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिल रही हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सभी फ्रेंड के साथ। और हमारे Telegram पर ज्वाइन नहीं करते तो आप कर सकते हैं। क्रिप्टो मार्केट को लेकर कॉल्स रहती है, अपडेट्स रहते हैं, हिंट रहते हैं, सबसे पहले मैं Telegram अपडेट कर देता हूँ, जिसको यूज करके आप क्रिप्टो से ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट्स कमा सकते हैं। मेक श्योर Telegram पर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में 3 मिल जाएंगे, या फिर डायरेक्ट Telegram पर जाकर आप सर्च करोगे डायरेक्ट आपको तब भी हमारा चैनल देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हम कॉइन एक्स की वेबसाइट पे आ चुके हैं। कॉइन एक्स बेसिकली इन्होंने एक पोस्ट करा था 6 अगस्त को 2024 में इन्होंने पोस्ट करी है। इसमें इन्होंने खास करके आपके एयर ड्रॉप को लेकर ही कवर करा है। अब इस एयर ड्रॉप के अंदर में जो भी लोग हैं, जैसे कि अभी बात करिए टैप टू अर्न के अंदर में आते हैं, जैसे हैमस्टर हो गया, टैप स्वैप हो गया, इसके जैसे जो भी प्रोजेक्ट अभी आपको फ्री में कॉइन दे रहे हैं वो सारे सारे एयर ड्रॉप के अंदर भी रखिएगा, क्योंकि वो लोग आपको गिफ्ट करते हैं। क्योंकि जब भी कोई नया प्रोजेक्ट आता है वो लोग आपको फ्री में जो कुछ कॉइन्स देते हैं उसी कॉइन्स को ही हम लोग एयर ड्रॉप कहते हैं। जैसे हमने उनको फॉलो कर लिया, उनको लाइक शेयर कर दिया, या फिर उनके गिवे के अंदर में पार्टिसिपेट कर लिया, तो उसके अंदर में जितने भी कॉइन हमें मिलते हैं वो गिफ्ट के अंदर में या फिर आप कह सकते हो कि हमें एयर ड्रॉप के अंदर में दिए जाते हैं। अब इसी को लेकर हम समझते हैं कि आखिरकार टैक्स का क्या सीन है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऑलरेडी मैंने आपको अपडेट कर दिया कि आखिरकार एयर ड्रॉप होता क्या है। अब इस पर टैक्सेबल की बात करिए तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, इन्होंने बताया कि क्या हमारे इंडिया के अंदर में जो एयर ड्रॉप है ये टैक्सेबल है या नहीं है। तो ऐसे में इस पर बात करी गई कि भाई हमारे इंडिया के अंदर में जो भी हम एयर ड्रॉप अर्न करते हैं वो फ्री होते हैं, बट इसके लिए रिवार्ड या फिर हमें जो भी तरीके से दिए जाते हैं, तो इस पर जो टैक्स है वो यहाँ पे फ्लैट 30% नहीं लगता है। वो इन वेबसाइट के अकॉर्डिंग कहा जा रहा है, ये लोग कह रहे हैं कि FMB के अंदर में आते हैं ये लोग, यानी कि अब हम कुछ भी कॉइन्स अर्न करेंगे जो कि फिलहाल फ्री में अर्न करेंगे, उस पर टैक्स यहाँ पे फ्लैट 30% लगेगा नहीं। फ्लैट किस पे लगेगा, कैसे लगेगा, इस चीज़ को समझते हैं पहले, अच्छे से डिटेल वाइज समझते हैं कि आखिरकार क्या क्या पोजीशन है यहाँ पे हमारे लिए बनती है। तो इसको समझने के लिए हम ऐसे समझते हैं। तो जो मैंने अभी थोड़ा सा सीए से बात करी थी, उन्होंने ये बोला था कि फॉर एग्जाम्पल आपने कोई प्रोजेक्ट के अंदर पार्टिसिपेट करी, और 10K आपने यहाँ पे जो है एक रिवार्ड लिया, फॉर एग्जांपल कहीं से भी आपको एयर ड्रॉप मिला जिसकी वैल्यू 10,000 रुपये थी, 10,000 रुपये। अब 10,000 को आप डॉलर में निकाल लीजिएगा, जो भी डॉलर आपको बनते हैं एस्टिमेट आप लेके चलिएगा। अब इसके अंदर में जो लोग भी यहाँ पे जैसे 10,000 के 10,000 विड्रॉ कर लेंगे इंस्टेंटली, आपने जैसे आपको मिला आपने उसको विड्रॉ कर लिया, तो यहाँ पे आपका वो प्रॉफिट आएगा गिफ्ट के अंदर में। पर यहाँ पे ऐसा नहीं है कि उस पर टैक्स नहीं लगेगा, उस पर आपका स्लैब वाला टैक्स चला जाएगा, जो आपका स्लैब का टैक्स होता है वो आपको भरना पड़ेगा। अब इसके अलावा अगर आपका यहाँ पे 10,000 से वो वैल्यू 15,000 होगी, फॉर एग्जाम्पल आपको कॉइन जो मिले, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको 10,000 की वैल्यू मिली थी, अब इसको मैं बता देता हूँ, मुझे 10,000 मिले, मैंने 10,000 का विड्रॉ कर लिया, तो मुझे इस पर सिर्फ स्लैब का टैक्स जाएगा, जो मैं ईयरली टैक्स भरता हूँ वो दूसरे के अंदर में वो लोग काउंट करके आपको बता देंगे। जो आपका सीए होता है वो आपसे पूछेगा टैक्स के टाइम, आप उसको ये ऑनेस्टली बता दीजिएगा कि मुझे इतना यहाँ पे एयर ड्रॉप मिला था इस तारीख को। बस आप हर एक चीज़ का जो डाटा है वो लिख कर रखिएगा कहीं ना कहीं, क्योंकि बहुत से एक्सचेंजेस आपका वो डाटा कलेक्ट करके रखते हैं, कुछ एक्सचेंजेस नहीं भी कर रहे हैं, बट फिर भी आपको यहाँ पे जेन्युइनली यहाँ पे ये काम करना है, ठीक है। इसके बाद अब बात रही कि 10,000 अगर बहुत लोग जैसे 10,000 रुपये आपको मिला, उसकी वैल्यू ऑटोमेटिक 2 गुना हो जाती है, यानी कि क्रिप्टो है क्योंकि आपको जो एयर ड्रॉप मिलने वाले हैं वो क्रिप्टो के फील्ड में मिलेंगे। जब इसकी वैल्यू आपकी 2x हो जाएगी तो अब आपको यहाँ पे अगेन टैक्स भरना पड़ेगा। अब टैक्स किस पे रहेगा, वो आपका 10,000 पे टैक्स लगेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे 10,000 कमाया था यहाँ पे एयर ड्रॉप से, वो आपने होल्ड कर लिया और वो हो गया 20,000। जब वो 20,000 हो जाएगा तो इस पे जो फ्लैट 10,000 आपको एक्स्ट्रा बढ़ गया है उस पर फ्लैट 30% टैक्स लगेगा और उस पर कोई भी यहाँ पे जो है आपकी डिस्काउंट नहीं होगा, क्योंकि वो आपने क्रिप्टो में कह सकते हो ट्रेडिंग करके प्रॉफिट जैसे गेन करते हो वैसे वाली कैटेगरी के अंदर में आप उसको रख सकते हो। ये यहाँ पे कहा गया। अभी आप कुछ वेबसाइट को जाकर चेक करोगे तो आपको वैसे ही कुछ आपको देखने को मिलेगा। कुछ वेबसाइट यहाँ पे बातें कर रही हैं कि हम आपको इस तरह से दिखा रहे हैं कि इतना रहेगा उतना रहेगा, वो लोग कंफ्यूज कर रहे हैं। हिंदी में समझने का मतलब सिंपल सा है कि अगर आप यहाँ पे क्रिप्टो में अर्न करते हो एयर ड्रॉप के भाया तो आपका 50,000 से अंदर अंदर में रहेगा, तो उसको आप एयर ड्रॉप के अंदर में अगर आप कमाते हो तो उसको यहाँ पे जो है ये लोग आपकी फ्री भी कर देते हैं, या फिर आप अपने जो टैक्सेबल आपका पर मंथ हो या फिर पर ईयर का होता है उसमें भी आप भर सकते हो। बाकी उसके अलावा अगर उसकी वैल्यू बढ़ती है तो आपको उस पर टैक्स फ्लैट भरना पड़ेगा 30%। जैसे मैंने आपको यहाँ बताया कि 10 का अगर 20 हो जाता है तो आपका जो 10,000 एक्स्ट्रा बढ़ा है उस पर फ्लैट 30% टैक्स आपको भरना है, 3,000 रुपये आपका वहाँ पे टैक्स बन जाएगा। फिर आप जाके 17,000 डायरेक्ट में विड्रॉ करोगे, उसके बाद जाकर आपका जो एक्स्ट्रा निकलेगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने 10,000 जो फ्री में अर्न करे थे एयर ड्रॉप में, इसको आप जो है टैक्स भरते टाइम उनको बोलिएगा तो उनसे सुझाव लीजिएगा, तो वो आपको उस समय इसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे जिनसे आप टैक्स फाइल करवाओगे। तो I hope आप ये चीज़ समझ गए होंगे कि टैक्स आपका किस तरह से लगेगा, ये खास करके एयर ड्रॉप को लेकर है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो इनकम के भी बहुत तरीके से अलग अलग तरीके से बांटा गया, जैसे FMB हो गया, या फिर इसके साथ में और भी बहुत से सेक्शन लगा दिए गए जिनमें से कुछ परसेंटेज में भी है, कुछ कुछ में हमें डिस्काउंट भी मिल रहा है। पर डिस्काउंट हमें फ्लैट 30% टैक्स सिर्फ यहाँ पे हमारा उस पर है जो कि हम यहाँ पे प्रॉफिट गेन कर रहे हैं टैक्स, यानी क्रिप्टो मार्केट के अंदर में कुछ भी बेनिफिट कमाते हैं टैक्स उस पर ही लगेगा। और अगर आप यहाँ पे एयर ड्रॉप गेन करते हो और वो एक गिफ्ट के अंदर माना जाएगा, गिफ्ट के अंदर में कहीं ना कहीं हमें कम यहाँ पे देखने को मिलेगा, 50,000 से अंदर मिलेगा तो जाकर। अगर उससे ऊपर जाता है तो उसके रूल्स अलग तरीके से यहाँ पे अप्लाई होते हैं। तो मेरे हिसाब से सभी लोग 50,000 के आसपास ही रहेंगे, जैसे भी आप साफ साफ यहाँ पे देख सकते हो, उन्होंने ऑलरेडी बता रखा है। और आपका जो भी TDS रहेगा वो TDS जो डिडक्ट किया जाता है वो टैक्स आपके पास जो भी काटा जाता है वो आपको वापस मिल जाता है, यानी कि वो आप ही के पास रहेगा पैसा। जैसे आप पैसे को मान लेते हैं कि कोई एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं, कॉइन DCX में आपका कुछ पैसा कट गया, कोई और एक्सचेंज ने आपका TDS काट लिया, जैसे 10,000 रुपये पूरे साल के अंदर में काट लिया, तो 10,000 का जब आप टैक्स फाइल करोगे तो ये 10 का 10 पूरा आपको रिफंड मिल जाएगा, जो आपके बैंक में आपको मिल जाएगा। अगर आपका टैक्स उतना बनता होगा 10,000 तो आप उसी को वहाँ पे एडजस्ट कर दोगे तो आपका काम खत्म हो जाएगा। अगर आपका मन करता है कि नहीं भाई मेरा 10,000 से ज़्यादा बन रहा है तो आप कुछ और एक्स्ट्रा भरोगे, उसमें आपका ये 10,000 और एडजस्ट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपका तो टोटल TDS कटा था यहाँ पे 10,000 के आसपास, अगर आपका 10,000 भी कटता है तो आप यहाँ पे टैक्स जो आपका टोटल बन रहा है यहाँ पे 50,000 के आसपास, तो आपको सिर्फ 40,000 और भरने हैं, आपके यहाँ पे टैक्स 50,000 बिल हो जाएगा। मतलब कि सिंपल समझिएगा कि जो आपका 1% TDS deduct हो रहा है वो रिफंडेबल होता है, एडजस्टेबल होता है, कि अगर टैक्स उससे ज़्यादा बनता है आपका तो वो आपको वहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। और अगर आपका टैक्स यहाँ पे कम जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने टैक्स जो TDS है वो आपका 10,000 कट गया और आपकी इनकम बनी सिर्फ 5,000 रुपये की, आपको भरना है टैक्स गवर्नमेंट को, तो 5,000 आपको रिफंड भी आ जाता है। तो ये I hope बहुत लोगों ने टैक्स भरा होगा तो उन लोगों को पता होगा कि भाई TDS जो है हमें रिवर्स हो जाता है, तो ऐसे में कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope दोस्तों जो चीज़ें हैं अपडेट्स हैं मैंने आपको बता दी हैं। अब अलग अलग वेबसाइट पे आपको अलग अलग तरीके से अपडेट्स देखने को मिलेंगे। बाकी आप CA से भी कंसल्ट करोगे तो CA भी आपको इसी के रिगार्डिंग आपको अपडेट करेंगे, यही फिलहाल आपको बोलेंगे। तो फिलहाल आप अर्निंग पे फोकस करिए। तो अगर आपको ये वाली वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सभी फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को जो आपने सब्सक्राइब नहीं करता आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Telegram पे ज्वाइन नहीं करता आप कर सकते हैं, क्रिप्टो को लेकर के कॉल्स रहेंगे, अपडेट्स रहेंगे, हिंट रहेंगे, सबसे पहले आपको अपडेट कर दूंगा, जिसको यूज़ करके आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स कमा सकते हैं। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो लेकर।